नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है विनीत और दोस्तों आज की बहुत ही खास वीडियो रहने वाली है क्योंकि मैं आपको एक बहुत ही स्पेशल टाइप की FD के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसको हम बोलते हैं Monthly Income Scheme FD। तो ऐसा नहीं है कि FD बिल्कुल नवी नवी अभी आई है, ये FD पहले से है, लेकिन क्योंकि नॉलेज नहीं होती इसलिए हम लोग इस FD का उपयोग इस्तेमाल नहीं कर पाते और इसका फ़ायदा नहीं उठा पाते। तो दोस्तों इसके बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा और ये सबसे पहले जान लें कि किसके लिए बेनिफिट होती है। तो इस FD को हम बोलते हैं monthly income scheme FD, MIS FD। तो जो हमारे बुजुर्ग होते हैं जिनका कोई permanent source of monthly income नहीं होता, या फिर जो हमारे स्कूल या कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे होते हैं जिनके नाम माँ बाप FD करा देते हैं और उनको खर्चे के लिए पैसे देने होते हैं, तो इन दो तरह के लोगों के लिए FD बहुत ही कामयाब होती है। तो सबसे पहले जानते हैं बुजुर्गों के लिए उनको कैसे फ़ायदा देती है। मान लीजिए आप कहीं से रिटायर हुए हैं या आपके पास कोई लमसम अमाउंट है और आपका कोई fix source of monthly income नहीं है, तो आप इसको Monthly Income Scheme FD में इन्वेस्ट कर दीजिए। इससे होगा क्या, हर महीने जो भी FD का ब्याज बनेगा वो आपके खाते में आता रहेगा, जिसको आप एक सैलरी की तरह अपनी ज़रूरी दैनिक कार्यों के लिए या अपने ज़रूरी काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको खर्च चलाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो जो भी आपके पास एक लमसम अमाउंट है, आपने उसको फिक्स कर रखा है साल के बेस पे, दो साल के या पाँच साल के बेस पे, जिसका इंटरेस्ट जो है वो एक्यूमुलेट होके एक साल बाद ही आप इस्तेमाल कर पाते हो, तो आप उसकी Monthly Income Scheme FD बनवा सकते हो। उससे आपको बहुत बेनिफिट होगा, जैसे मैंने आपको बताया है। अब बात करते हैं स्कूल या कॉलेज के बच्चों के लिए। तो अक्सर माँ बाप अपने बच्चों की FD कराते हैं और उनको कुछ ना कुछ खर्चा भी देना होता है। तो मैं अपने साथियों से यही कहना चाहता हूं कि आप Monthly Income Scheme में Fixed DEPOSIT कराएं अपने बच्चों की, क्योंकि आपको क्या करना है, पचास हज़ार या एक लाख रुपया फिक्स कर देना है। तो उससे क्या होगा, जो भी इनकम हर महीने जो उसका इंटरेस्ट जनरेट होगा वो बच्चे के खाते में आता जाएगा, तो आप उसको एटीएम भी दे सकते हैं। इससे क्या होगा कि वो जितना भी आप उसको जेब खर्च देते हैं वो आपसे ना लेकर जो ब्याज उस FD का बन के आएगा उससे अपना जरूरत का काम चला सकता है। तो इस तरह से जो स्कूल और कॉलेज के बच्चे हैं उनको आप डायरेक्ट हर महीने हर हफ्ते कुछ पैसा आपको नहीं देना पड़ेगा। जो भी उनका लमसम अमाउंट है जो आपने उसका फिक्स कर रखा है वो एज इट इज़ पड़ा रहेगा और उसका जो इंटरेस्ट आता रहेगा वो उसको यूज़ कर सकते हैं अपने काम के लिए। तो इस तरह से ये FD कामयाब होती है। तो ध्यान रहे, जिन लोगों का कोई भी मंथली सोर्स ऑफ इनकम नहीं है वो इसको MIS FD यानी Monthly Income Scheme FD में फिक्स करके और हर महीने ब्याज का फायदा तनख्वाह की तरह यानी सैलरी की तरह उठा सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि कोई अलग से आपकी कोई स्कीम है, कोई रिस्क है, रिस्क इसका कुछ भी नहीं है। जो भी आप एक FD बनवाते हो उसी तरह की एक नॉर्मल FD होती है, बस डिफरेंस यही है दूसरी FD का ब्याज आपको एक्यूमुलेट होकर साल के एंड में मिलता है, इसका आपको हर महीने मिलता जाएगा और आपके खर्च भी पूरे होते जाएंगे। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना, जो मेरे सब्सक्राइबर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।